पहले स्वागत है आपका ताउजी कैसे देख रहे हैं योग्यादी तनाथ ने एक रिसेंटली ये बयान दिया है कि चौधरी महेंदर सिंग टिकेट या फिर चौधरी चरंड सिंग या फिर जो सूटर दादी है नाम जो है तीन है और सड़के भी जो है तीन सरकार ने जो देखिए यह लॉली पॉप है और किसान ने कभी ने कहा हमारी सड़कों का नाम रखिए बागपत डिस्टिक चौधरी चरंड सिंगी जी के नाम से जाना जाता है वो सड़कों के नाम से नहीं जाना जाएगा स्वर्गय बाबा मेहंदर सिंग टिकेट किसानों के मसिया थे सावासा उताज नहीं है और दादी सुटर सुटर दादी हमारी वोसीटिंग के उससे जानी जाती जह रएवरी सुटिंग रेंज उनके नाम से कि और यह क्या कर रहे हैं है यहां चोधरी यह सब बोटों की राजनीती है यह बोटों की राजनीती है चोधरी चरण सिंग जी के नाम पर यहां एक सड़क दे रहे हैं और लखनुब के अंदर उनका Yeah अ Quickly कर दा स्मान अड़ानी अएरपोर्ट कर दिया घया तो हमें जमीन पर ला रहे हैं ये चाहते हैं कि हम जमीन पर रहेंगे आस्मान में ना उड़ें उपर ना उठे किसान उपर ना उठे चोदरी चरन्चिंग का नाम तो ये जमीन में रखना चाहते हैं ये देश की जनता जानती है पश्चिम उत्तर परदेश का और देश का किसान यह जानता है कि चोधरी चरण सिंग जी क्या थे इनके कहने से वह जमीन पर नहीं रहेंगे वह उड़ेंगे और यह जो किसान है यह उड़ाएगा उनको यह सम्मान कैसे देखते हैं इसको कि योगी आदिजनात करफ से एक जो ने कि 2017 में मोधी आया था मेरट रहाएगा और भरी रहली में में कैकर गये थे किसानों को लुबाने के लिए कि जब हमारी सरकार आजाएगी मैं कह दूंगा सरकार से मेरी बात मालेगी हजार सास वो पांसो साससो हजार करोड रुपे में चोधरी चरंण सिंग जी के नाम से उत्तर परदेश के हर जिले में किसान कल्यान कोस बनेगा बताईए कहा है तो अब इन्हें दिखाई दिया कि ये तो किसान नाराज है अब ये बोट नहीं होंगे उधर ये किसान अंदोलन रहता है अपने तीनों काले कानून और में स्पी पे तो यह यहां से भागे ब्रेज में पहुच गए हलिगड में और वहां इन्होंने राजा में अंदर परताप सिंग को पकल लिया अब क्या करा उनके नाम से एक यूनिवस्टी का इट का पत्थर रख दिया साड़े चार साल बाद क्योंकि अब सरकार तो आनी नी तो करना तो है नी एक लोली पॉप दे दो तो अब किसान इनके लोली पॉप में नहीं आए योगी जी थोड़ी कर रहा हूँ उत्तर प्रदेश में मोदी को साथ साल बाद राजा महें अंदर परताप सिंग्ग याद आए क्या उसे वो अपनी बात याद है कि 2017 में गाज़े मेरट के अंदर केके गया था वो याद है उसे याद है कि बच्चों की दो करोड़नोकरी का वादा कर गया था ये सारे वादे अब हर किसान की जबान पर है हर बे रोजगार की जबान पर है आप रोजगार की बात रेरें तो अभी रीषेंटली जो है योगजदी इतना जी प्रेस कॉंफरेंस करते हुए जो है बता रहे हैं क्योंकि हर राजियों से एक बड़ा राजी उत्रप्रदेश माना जाता है और उसके मुताबिक जो है विरुजगारी दर जो है अन्य सरकारों के मुकाबले और पिछली जो सरकार उत्रप्रदेश मरही हैं उसके मुकाबले ज जिसे के जिस दिन उन्होंने सत्ता समाली थी उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी ति और भारत में कितनी थी चालिस करोड बेरोजगारी थी भारत के अंदर गरीब गरीब लोग थे चालिस करोड और आज 80 करोड है तो बताइए तो बताइए चलिए इसे भी छोड़ दीजिए आपने ये कह दिया के आपदा के तहे तो बताइए मोदी जी के आपदा के अंदर सुइस बैंक में काला धन कितना बढ़ गया जब आपदा है यहां तो कुछ है ही नहीं तो फिर हिंदुस्तानियों का सुइस बैंक में काला धन कैसे बढ़ गया वो बतादो बिल्कुल मुद्दों पर बात करो चलिए ठीक है आप काला धन पर चले गए मैं अब उस वाले मुद्दे पर जाओंगा नहीं कि कह रहे थे कि 15 सरकारे रही हैं वह सिर्फ अपनी मकान और अपने अराम के लिए जो बेवास्ता करते थे लिकानी सरकार ने जो है करीब 42 लाख लोगों को जो है घर मकान बनवाया है तो इस सरकार ने कहा है मतलब उड़ा दिया पैसे काम में लगाए प्रवट्टिस अगरों ते कुछ भी सूंसे कहो के कल उन्होने सीतापूर में एक किसान नेता को हाुश अरेष्ट कर रखा था ऑर उसका जो महल है किसान का जरा वो भी सब जूट है सब प्रोफगंडा है सब अपना पेट भर रहे हैं राजनेता जनता की तरफ नहीं देख रहे अगर जनता की तरफ देखते और इन्हों ने इतना अच्छा काम किया तो फिर पोश्टर दिल्ली में और करनाटक में क्यों लगवा रहे हैं अच्छा काम की अगर बैड़ो जनता बोट देगी अगर तुम अच्छे हो तो तुम्हे दूर से लोग पहचानेंगे और अगर तुम नालायक हो तो चाहे कितना भी अच्छा बल्लो जनता तुम्हें नकार देगी और जनता नकार चुकी है किशानों पर अभी उम्मिंद्ध है जिस तरीके से अभी पंजाब जो सब माफ कर दिया जाएगा किया लघता है कि योगी पिकर कर रहे हैं इस समय पर कि आने वाले समेंबे जो है किशानों की जो है रेट जो मुल्ले मिलने वाला है वो बढ़ोत्री की जाएगी किशान असमंजस में ना रहें तो आप इसे खबराये नहीं और एक तरब पंजाब की सरकार है तो दोनों में आप कैसे देखें देखें आपके पास ठाली में खाना रखा है आप उसे तो खानी रहें कहरें जो कलकू मेरे पास आएगा उसे खांगा अरे आज तुम्हारी सरकार है आज तो तुमने किया नहीं आगे आने वाले सपने दिखा रहे हो एक कहावत है मैं देहती गाओं का आदमी हूं गोदके को छोड़के पेटके कियास कर रहे ह कावत है यह तो भई जब आज तुम्हारे पास सरकार है आज तो तुमने किया नहीं करेंगे आएंगे देंगे इस पे अब जनता विश्वास नहीं करती है जनता उस पे विश्वास करती है कि जो परजेंट में है और परजेंट में आपके पास सिर्फ एक नफरत के अलाव कुछ नहीं है देश के अंदर नफरत फैलाओ और राज करो फूट डालो राज करो इन सब वादों से जहें कुछ फर्क पड़ेगा कि नहीं चुना नहीं इनको बता दो वादा तिरा वादा वादे पे तिरे मारा गया यह किसान सीधा साधा इन्हें बता देना कि अब वादे पे किसान नहीं आएगा किसान धरातल पे देखता है जो धरातल पे होगा किसान वो करेगा क्योंकि अब इनके जावा दिन आ गए है और इनका जाना निश्चित है यह किसान मजदूर, बेरोजगार, महंगाई इसे लिख चुकी है तो अब इन्हें अपने जाने के दिन दिखाई दे रहे हैं, कुछ भी कहें जए किसानों का अंदोलन जो है, मैं गाज़ीपूर के अगर बात करूँ तो नो महीन से ज़्यादा का समय निकल चुका है उससे पहले जो है, सिर्फ वारता ही वारता हुई काफी मसक्कत के बाद लेकिन अब ऐसा क्या है, कि जब चुनाव में इतना कम समय रह गया है तो जितनी राज़ीपूर की पार्टियां है सिर्फ किशानों की ही बात करूँ तो आभी ने दिखाई दे गया, इन्हों ने मुझा फनगर पंचा देख ली यह कहते थे मुठी बर किसान है और वो मुठी हमने भी दिखा दी के तुम बताओ तुमारी मुठी कितनी बड़ी है आज हम उसमें बैठ के देखते हैं तो मुठी बता दी बीवी सी लंदन ने के 80 लाख किसानों से ज़्यादे आये थे और वो 80 लाख किसान नहीं थे वो 80 लाख परिवार थे और एक परिवार में 4-5 लोग होते हैं मिनिमम तो कितना बड़ा बोट बैंकताब इनको दिख गया दूसरी पार्टियों को दिख रहा अगर किसान हमारा साथ देंगे तो सत्ता हमारी तरफ है इनको दिखाई देग Cambod किसान तुम से गया तो सत्ता तुमारी गई दूसरी चीज है कि अब एक चीज चलेगी कि अब जाती धरम नहीं चलेगा ये लिख लो